नमस्कार, आप देख रहे हैं बेधड़क हरियाणा न्यूज चैनल। आपको बता दें, हरियाणा के हिसार में पेश आया दर्दनाक हादसा। मिली जानकारी के अनुसार हिसार में आदमपुर अग्रोहा रोड पर वीरवार को देर रात को नीम अड्डा के पास गाड़ी पलटने से छह युवकों की मौत हो गई। एक गंभीर रूप से घायल है, जिसका की इलाज जारी है। आदमपुर अग्रोहा रोड पर गुरुवार देर रात को नीम अड्डा के पास गाड़ी पलटने से छह युवकों की मौत हो गई। एक गंभीर रूप से घायल है, जिसका की इलाज अग्रोहा मेडिकल के अस्पताल में चल रहा है। मिली जानकारी के अनुसार सभी युवक देर रात शादी से घर लौट रहे थे। सभी युवक आदमपुर खंड के गांव किशनगढ़ खारा और बरवाला के निवासी बताए जा रहे हैं। मृतक आदमपुर के किशनगढ़ खारा बरवाला के रहने वाले थे सभी युवक। सभी के शव हिसार सिविल अस्पताल में पोस्टमार्टम के लिए लाए गए हैं। कार में घटना के समय सात युवक सवार थे, इनमें से एक गंभीर घायल है। हादसे में इनकी हुई है मौत। मृतकों में खारा का तेईस साल का सागर, बाईस साल का शोभित और किशनगढ़ का चौबीस वर्षीय अरविंद, बाईस साल का अभिनव, पच्चीस साल का अशोक व तेईस साल का दीपक शामिल है, जबकि भुवनेश निवासी सूरतगढ़ राजस्थान घायल बताया जा रहा है। मृतक अपने माँ बाप का इकलौता पुत्र था। दो गांवों में छाया मातम। अनियंत्रित गाड़ी पेड़ और बिजली के खंभे को तोड़ते हुए एक तरफ जाकर पलटी। मृतकों को कार से लोगों ने दरवाजों को रस्सों से खींचकर बाहर निकाला। कार की सीट पर ही खून ही खून बिखरा हुआ था। कार के पीछे बड़े बड़े अक्षरों में लिखा था, हंसते रहो। आदमपुर से करीब एक किलोमीटर बाहर यह हादसा हुआ। युवकों की मौत के बाद खारा और किशनगढ़ गांव में मातम छा गया है। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। इससे पहले किशनगढ़ गांव में उन्नीस सौ पंचानवे में राजस्थान में धोख लगाने जा रहे लोगों की सड़क हादसे में मौत हो गई थी। इसके बाद अब चार युवाओं की मौत ने ग्रामीणों को उस हादसे की याद दिला दी। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल। मिली जानकारी के अनुसार हादसा इतना भयंकर था कि अनियंत्रित गाड़ी पेड़ और बिजली के खंभे को तोड़ते हुए खेत किनारे जाकर पलट गई, जिसके बाद राहगीरों ने मृतकों को कार से रस्सों से खींचकर बाहर निकाला। कार खून से लथपथ थी। युवकों की मौत के बाद खारा और किशनगढ़ गांव में भयंकर मातम छा गया है। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। इलाके में भी सन्नाटा पसरा हुआ है। आदमपुर से जोनीश शर्मा की रिपोर्ट। दर्शकों, ऐसी खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो जरूर से फॉलो करें। धन्यवाद।